Tenth math exercise 5.1 का ये दूसरा क्वेश्चन है। इसमें हमें कह रहा है write first four term of of the AP, मतलब हमें फर्स्ट फोर टर्म लिखना है एपी का। When the first term A and the common difference D are given as follow, मतलब हमें फर्स्ट टर्म ए दिया गया है और डी क्या है हमारा कॉमन डिफरेंस, ए क्या है फर्स्ट टर्म है। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन का Solution करते हैं। ये फर्स्ट में हमारा ए फर्स्ट टर्म क्या दिया गया है दस और डी क्या दिया गया है दस, यानी कॉमन डिफरेंस भी दस ही दिया गया है। तो हम जो है जनरल टर्म कैसे लिखते हैं, तो फर्स्ट टर्म क्या होता है ए, सेकंड टर्म हमारा जनरल के अनुसार ए प्लस डी, और थर्ड टर्म क्या हो जाएगा ए प्लस टू डी, और जो है फोर्थ टर्म क्या हो जाएगा ए प्लस थ्री डी। अगर आप जनरल टर्म नहीं लिखना चाहते हैं, लिखना जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, मैंने बताया है पूरा डिटेल में कैसे लिखते हैं। तो चलिए इसमें हमें सिंपली क्या करना है, ए की ए का जो यहाँ पर ए का वैल्यू है इस टर्म में हमें ए का वैल्यू रख देना है और डी का जो वैल्यू है वहाँ डी का रख देना है। तो यहाँ पर ए है तो ए, ए कितना दिया है दस कॉमा ए प्लस डी, तो ए क्या है हमारा दस और डी कितना है दस, दस प्लस दस कॉमा ए, ए हमारा कितना दिया गया है दस प्लस टू डी यानी टू इंटू दस कॉमा ए कितना दिया गया है हमारा, ए हमारा दस दिया गया है प्लस थ्री डी यानी कि थ्री इंटू दस, टेन कॉमा ट्वेंटी, टेन और टेन कितना हो गया ट्वेंटी, और यहाँ हो गया टेन प्लस ट्वेंटी, टेन और टू इंटू टेन क्या होता है twenty comma ten plus thirty. तो जो हमारा फाइनल एपी आया यहाँ टेन ट्वेंटी और टेन प्लस ट्वेंटी क्या हो जाएगा थर्टी और यहाँ फोर्टी। तो यही हमारा जो है एपी बना जिसका कि हमने चार टर्म लिखा। ये हमारा क्या है एक दो तीन चार टर्म हो गया। यही पहला क्वेश्चन इसका आंसर था। चलिए दूसरा करते हैं। तो ये हमारा सेकंड है, इसमें ए क्या दिया है माइनस टू और डी क्या है जीरो। तो जो हमारा जनरल फोर टर्म लिखते हैं इसमें हम ए और डी का वैल्यू रख देते हैं। तो ए बराबर हमारा क्या हो जाएगा माइनस टू, यहाँ पर ए प्लस डी है तो ए क्या है माइनस टू और प्लस जीरो, ए क्या है ए प्लस टू डी में A minus two plus two into D क्या है जीरो।
ए प्लस थ्री डी में A minus two plus three into zero. इसको हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर आ जाता है माइनस टू, माइनस टू और प्लस जीरो क्या हो जाता है माइनस टू, और यहाँ पर आ जाता है minus two plus two into zero क्या आता है zero, minus two plus zero क्या हो जाता है minus two comma minus two और प्लस थ्री इंटू जीरो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, यहाँ पर जीरो हो जाएगा और माइनस टू प्लस जीरो क्या होता है माइनस टू ही होता है। तो यहाँ पर ये जो आया हमारा चार टर्म आ गया, minus two minus two minus two minus two, यानी इसका चारों टर्म क्या है सेम ही है, लेकिन यही हमारा एपी में हो गया। यहाँ पर ये थर्ड क्वेश्चन है जिसमें कि हमारा ए क्या दिया गया है फोर और डी क्या दिया गया है माइनस थ्री। तो हम सिंपली क्या करेंगे, ये जो टर्म वाला फोर टर्म है जनरल, इसमें हम ए और डी का वैल्यू रख देंगे। तो ए हमारा क्या है फोर कॉमा ए क्या है फोर प्लस और ब्रैकेट में देकर माइनस थ्री लिख देंगे, कॉमा ए क्या है हमारा माइनस भले फोर, फोर प्लस टू इंटू में क्या हो जाएगा माइनस थ्री, फिर कॉमा देंगे, फिर यहाँ ए फोर हो जाएगा थ्री इंटू माइनस थ्री। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, four comma plus into minus क्या होता है माइनस फोर माइनस थ्री, फिर यहाँ पर four plus two into three क्या हो जाएगा सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा minus six comma four plus three into three क्या हो जाएगा नाइन और माइनस है तो माइनस नाइन। अब यहाँ पर आ गया four comma four minus three क्या हो जाता है वन, फिर यहाँ पर आ गया फोर और प्लस इंटू माइनस क्या होता है minus six comma four plus into minus minus और यहाँ पर आ जाएगा नाइन। तो यहाँ पर आ गया four comma one, four minus six क्या हो जाएगा माइनस टू और फोर माइनस नाइन क्या हो जाएगा माइनस फाइव। तो ये हमारा क्या आ गया एपी में आ गया है, जिसमें कि चार टर्म है, एक दो तीन चार, ये हमारे क्या हो गए चार टर्म हो गए, तो यही तीसरा का आंसर हो गया। ये हमारा फोर्थ है जिसमें कि ए बराबर क्या दिया गया है माइनस वन और डी बराबर क्या है वन बाई टू, और ये हमारा जनरल टर्म होता है, तो इसमें हम ए और डी का वैल्यू रख देंगे। तो ए बराबर हमारा क्या दिया गया है माइनस वन, ए बराबर है माइनस वन प्लस डी क्या है हमारा वन बाई टू, ए क्या है माइनस वन और प्लस टू इंटू डी क्या है one by two comma A क्या है minus one plus three into one by two.
तो जब हम इसको सॉल्व पूरा कर लेंगे, जोड़ घटाव गुना भागा कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, minus one comma minus one by two comma zero और कॉमा वन बाई टू आ जाएगा। मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा चलने लगेगा, चल जाएगा फिर। तो यही जो हमारा आया ये क्या में हो गया हमारा, ये चारों एपी में हो गया। ये हमारा फिफ्थ है। ए बराबर क्या दिया गया है, माइनस वन पॉइंट टू फाइव और डी बराबर क्या दिया गया है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। तो चलिए हम ये दोनों ए और डी का वैल्यू इस जनरल टर्म्स में हम रख देते हैं। ये हमारा क्या है, चार जनरल टर्म्स है, जिसमें कि ए क्या है फर्स्ट टर्म और डी क्या है कॉमन डिफरेंस। तो ए का वैल्यू क्या दिया गया है, माइनस वन पॉइंट टू फाइव, ये हमारा ए का वैल्यू। तो ए के सामने हम ये रख देंगे कॉमा, ए क्या है minus one point two five plus D क्या है हमारा माइनस, यानी कि हम इधर ब्रैकेट में लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, फिर कॉमा देंगे, ए हमारा क्या है माइनस वन पॉइंट टू फाइव और plus two into minus zero point two five और यहाँ पर फिर कॉमा देंगे, ए ये वाला आप लिखेंगे तो यहाँ पर ए क्या दिया गया है माइनस वन पॉइंट टू फाइव और प्लस में क्या है थ्री इंटू डी, यानी डी क्या है हमारा ब्रैकेट में माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ये हमारा आ गया। अब मैं इसको माइनस वन पॉइंट टू फाइव को ऐसे ही रहेगा, फिर हम इसको सॉल्व करते हैं तो minus one point two five plus into minus minus zero point two five, फिर यहाँ पर आ जाएगा minus one point two five plus plus और माइनस क्या होता है माइनस हो जाएगा, two into zero point two five क्या हो जाएगा हमारा zero point five zero, zero point five zero. फिर यहाँ पर कॉमा देंगे, फिर यहाँ क्या है ये वाला minus one point two five plus और माइनस क्या होता है माइनस, और three into zero point two five को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब हम इसको फर्दर यानी फिर आगे सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर तो माइनस वन पॉइंट टू फाइव ही रहेगा और ये दोनों क्या हो जाएगा माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो साइन माइनस का ही रहेगा, माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो यहाँ पर हो गया। फिर इन दोनों को करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा और फिर कॉमा इन दोनों को करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा माइनस टू पॉइंट जीरो जीरो।
तो ये हमारा क्या आ गया, चार टर्म आ गए ए पी के हैं, तो यही हमारा आंसर हो गया।